सब्सक्राइब कर देखने को मिले हाफ़े के पहले ही दिन आज है 25 अगरस 2020 तूजड़े है सुबह के 8 बच कर 38 मिनिट्स हो रहे हैं आज क्या निफ्टी में इंट्राडे लिवल्स हो सकते हैं उसको आइडेंटिफाइ करेंगे सबसे पहले ग्लोबल मार्केट के आलाद देख लेते हैं कल आफ़ते के पहले दिन अमेरिकी बाजार में भी जबरदस्ते जी देखने को भ अगर आप आमें कई दिनों से फॉलो कर रहे हैं तो यहां पर यह जो बेरिश कैंडल का आप यहां पर यह जो बेरिश कैंडल का हाइ का लेवल है यहां पर यह हीरडल बना हुए था यह इसका 11443 लेवल जो था हाइ कालेवल कल इसने ब्रेक कर दिया हालाकि अभी यह तो अगर यह इस लॉंग बियरिश केंडल के हाई के ऊपर अगर यह कमपटेबली क्लोज देता है इस महीने में यह अगर यह मन खतम होते वक्त तो यहां से जबर्दस तीजी निफ्टी इंडेश में और भी हमें देखने को मिल सकती है तो यहां पर ब्रेक आउट मिल सकता है यह बेरिश कंडल का ब्रेक आउट यहां पर मंतली चाट में मिल सकता है अभी तक यह कम्वली показ देने की गगार पर है इंजी करने LG विकली चाट. pickles आइं श्याट में जो एंदें लास्ट यहां पर एक साइडवेस पैटन बन रहा है, इसका ब्रेक आउट डेगी है, अभी यह पहला ही ट्रेडिंसेशन दा कल का, अगर निफ्टी यहां से और भी उपर की तरफ पड़ता है, तो फिर्स्ट यहां पर इमीजेट रिजिस्टंस होगा 11600 के पास, जहां पर इसने पास् हर्डल फेस कर सकता है, अगर इसको ब्रेक करता है, तो उपर 11700 के आमे लेवल साते हुए दिखाए के सकते है, अभी निफ्टी के लिए सपोर्ट जहां पर लास्ट टू वीक्स इसने यह सपोर्ट टेस्ट किया था 11150 के पास, यह अभी फॉस्ट इमीजेट सपोर्ट हो सकत है, अगर मुविंग अवरेज इसको देखे, यहां तो गोल्डन क्रॉस ओवर बनने के चांसे लग रहे है, गोल्डन क्रॉस ओवर मिंस यानि क्या, एक ही अटेम में यह जो टीनो शॉट टम, मिद टम, लॉंग टम मुविंग अवरेजेस है, यह क्रॉस होता है, एक दूसर होने के आशनका है, ऐसा ही होगा यह कहनी जा सकता है, लेकिन आशनका यहां पर प्रॉबैबिलिटीज है, तो यहां से अगर गोल्डन क्रॉस ओवर होता है, तो निफटी इंडेक्स में जबरदस्ती जी हमें यहां पर देखने को मिल सकती है, मंतली चार्ट में बेरिश कैं यहां से एक्स्टेंशन लेवल को पकड़ गया, हमें स्विंग हाई लो को पकड़ के यह टूल को ड्रॉ किया था, इसका 76.4% का लेवल एक्जैट कल इसने अचीवड कर लिया, इसी के पास इसने रेजिस्टेंस फेस किया, तो 11,486 के ऊपर अगर अगर यह सस्टेंड करने लेकिन अगर डेली चाट को देखे तो यहां पर यह जो स्विंग हाई बना है, यह आराउं 11,400 के पास बना है, तो 11,400 जहां पर यह हडल फेस कर रहा था कुछ दिन, तो यह अभी सपोर्ट का काम कर सकता है, जो पास्ट में रिजिस्टेंस का काम करता है, वो फ्यूचर में तो निचे 11,400 ही सपोर्ट का काम कर सकता है, और गलता ही तो पास बेजिए सटेंस करता है आरई चाट में तो निफिन इंडेक्स में ओर भी तेजी हमें यहां से देखने को मिल सकती है, और Разए की बात करें तो यह जो आरे संद में एक पैटन बन रहें जिसका नाम है बॉटम बना था डब्लीव पैटन तो इसके ज़स्ट ऊपर अब जाकर देखें तो यहां से यह तेजी आ गई थी फिर जैसे राइजिंग बॉटम बनता है आरे साय में यह राइजिंग बॉटम है यानि इसे डब्लीव पैटन भी कहते हैं उपर अगर देखें तो इसके बा यहां पर एक डब्लीव पैटन बन रहा है अभी भी इसके नेकलाइन का यह जो फिर को ब्रीकाउट में यहां बहुत जरूरी है अगर इसक प्रेक उडल यह पैटन यहां पर यहां पर कंपलित हो जाएगा और प्लीटिव बीस में उपर की चाट में क्विक्ली इंट्राडे लेवल को ऐडिन्टिफाइ करेंगे निफ्टी इंडेक्स अगर यह जो कल यहां पर यह हर डाल फेस कर रहा था 11,486 के पास तो यह लेवल अगर करता है यह लेवल को अगर यह ब्रेक करता है तो यह लेवल को अगर यह ब्रेक करता है इस लेवल को अगर ब्रेक करता है सपोर्ट को तो यह आपर इंट्राडे के लिए हम यह आपर तभी शॉट पोजिशन बना सकते है और तभी हमारा फर्स तार्गेट होगा 11,439 एक चोटा सा क्विक्ली फर्स तार्गेट होगा और सेकेंड टार्गेट होगा 11,422 यह हमारा सेकेंड टार्गेट होगा तो यह आज की लिए निफ्टी के इंट्राडे लेवल्स अगर आपको यह वीडियो अनलीसिस अच्छा लगाओ तो लाइक शेर कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना मिलें तो थेंक्यों वेरी मच एपट्रेडिंग फैप एक अथवरी पार्टनर है डिसकांट गुरोपेश और सब्सक्राइब अगर आप इन तीनों में से कोई एक प्रेडिंग अकाउंट हमारे पार्टनर रफ्रेल एडिके अंडर अगर आप ओपन करते तो आपको हमारी जो इं आपको इंटर करने हैं तो ऑनलाइन प्रोसेस शुरू हो जाएगी एक दिन में अकाउंट ओपन हो सकता है अगर आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी है तो अकाउंट ओपन होने के बाद आपका जो प्लाइंट आइडिया है वो आपको हमें इस नंबर पे कॉल करके कन्फर्म कर करना है ताकि हम आपको इंट्राडे प्रीमियम मेंबर्शिप में आड़ कर सके तो यह चोटा इंट्रो था ट्रेडिंग के बारे में